नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV, मैं हूं आपके साथ निशा। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। भागलपुर के बरारी थाना क्षेत्र अंतर्गत झौवा कोठी स्थित 23 नंबर क्वार्टर में एक युवक की संदिग्ध स्थिति में मौत हो गई। पुलिस ने उक्त युवक का शव नग्न अवस्था में उसके कमरे से बरामद किया है। मृतक की पहचान सनहोला थाना क्षेत्र अंतर्गत महेशपुर निवासी स्वर्गीय अमरेंद्र कुमार निराला के द्वितीय पुत्र सुशांत कुमार के रूप में हुई है। मामले को लेकर मृतक के परिजनों का कहना है कि मृतक के पिता अमरेंद्र कुमार निराला कलेक्ट्रेट में बड़ा बाबू के पद पर कार्यरत थे, जिनके निधन के बाद सुशांत का अनुकंपा पर नौकरी लगने वाली थी। मृतक की मां विभा देवी ने बताया कि उनके पति के मौत से पहले वे लोग झौवा कोठी स्थित क्वार्टर में ही रहते थे। इसके बाद विभा देवी सनहौला के किसी विद्यालय में शिक्षिका के तौर पर पढ़ाने लगी। उन्होंने बताया कि उसके बेटे की मानसिक हालत ठीक नहीं थी, जिसका इलाज भी चल रहा था। मृतक सुशांत क्वार्टर में अकेले रहता था। उसकी देखरेख के लिए पास के ही खंजपुर पुस्तकालय निवासी राजेश शर्मा रहते थे। राजेश ने बताया कि वह सुबह क्वार्टर में आ जाता था और घर के बल्ब लगाने से लेकर साफ सफाई का सारा काम करता था। उसने बताया कि 15 दिन पहले पास के ही मेधी ठाकुर और उसकी पत्नी से गोईठा ठोकने को लेकर विवाद हुआ था। मृतक की मां विभा देवी ने बताया कि प्रत्येक दिन की तरह बीती रात से वह फोन कर रही थी, लेकिन सुशांत ने फोन नहीं उठाया। तब इसकी जानकारी उसने राकेश को दी और राकेश जब सुबह क्वार्टर पहुंचा तो क्वार्टर का दरवाजा बंद था। काफी आवाज लगाने पर भी उसने दरवाजा नहीं खोला। इसकी जानकारी राकेश ने परिजनों को दी। वहीं खबर मिलते ही परिजन मौके पर पहुंचे, जिसके बाद बरारी थाने की पुलिस और एफएसएल की टीम भी मौके पर पहुंची और नग्न अवस्था में मृतक का शव को उसके कमरे से पाया गया। मृतक सुशांत के दो और भाई हैं, जिनका नाम अनिमेश कुमार और बिट्टू कुमार है। बताया जा रहा है कि सुशांत नशे का सेवन करता था। फिलहाल यह आत्महत्या है या फिर किसी तरह की साजिश, ये तो जांच के बाद ही पता चल पाएगा। हालांकि पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
यहाँ जो है ये इनके पिताजी का ही है क्वार्टर। अनुकंपा पे इनका सर्विस होने वाला था और कल जो है 11 बजे इनको बोले कि चलो घाट पे, मेरे पिताजी डेट कर गए थे, तो बोले कि आप बढ़िए हम पीछे से आते हैं। उसके बाद जो है ये नहीं आया वहाँ। इस आज सुबह में जो है मम्मी इसके फ़ोन की कि हमारा फ़ोन नहीं उठा रहा है, तो हम यहाँ आए देखने के लिए तो गेट आगे वाला जो है भिड़का हुआ था और अंदर वाला पीछे से बंद था। और देखते हैं कि नेकेट खिड़की से झाँके तो देखे कि नेकेट पड़ा हुआ है।
कितने बजे देखे?
हमको आते जाते लगता था, हमको तो लगता है कि इनको कुछ पहले भी बीमारी टाइप का था, मिर्गी टाइप का, 2-3 बार हुआ था इसको। तो इसकी मम्मी बोली क्या हमको कि बेटा ऐसा ऐसा बात है, देखते रहना, ठीक है। तो हम यहाँ रहने लगे।
हम अपना जो है यहाँ आते थे तो यहीं पर बैठ के हम फैन वगैरह भी बनाते थे, कूलर भी इनका बना दिए थे।
कितने दिन से आप आते थे?
हम करीबन आ रहे हैं 6 महीना से।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के 1711 करोड़ रुपए की लागत से बन रहे ड्रीम प्रोजेक्ट सुल्तानगंज अगुवानी पुल रविवार की शाम ताश के पत्तों की तरह ढेर हो गया। सुल्तानगंज अगुवानी निर्माणाधीन पुल क्षेत्र को रेड जोन घोषित कर दिया गया, जिसके चलते नाव परिचालन पर भी पूर्ण रूप से रोक लगा दी गई। वहीं सुबह से ही एसडीआरएफ की टीम भी लगी हुई है। हालांकि इस घटना में एसपी सिंगला कंपनी में कार्यरत एक युवक विभास कुमार लापता है, जो कंपनी में गार्ड का काम करता था। उसकी मोटरसाइकिल लगी हुई है, लेकिन वह युवक रविवार 4 बजे शाम से ही गायब है। आसपास के लोगों ने बताया कि वह 10 नंबर पाया पर काम करता था। आशंका जताई जा रही है कि शायद इस घटना में उसकी गंगा नदी में डूबने से मौत हो गई है। परिजन गंगा घाट के किनारे विलाप कर रहे हैं। वहीं सीईओ ने बताया कि यह पुल भागलपुर के क्षेत्र में भी पड़ता है और खगड़िया के क्षेत्र में भी पड़ता है, जिसके चलते दोनों तरफ के प्रशासन अपना तालमेल बनाकर इस कार्य में लगे हुए हैं। वहीं अभी तक जिला प्रशासन की ओर से मलबा उठाने का कोई आदेश जारी नहीं हुआ है, न ही अभी जांच टीम द्वारा जांच प्रारंभ की गई है। वहीं देर रात हादसे के बाद भागलपुर जिले के वरीय पदाधिकारी मौके पर निरीक्षण के लिए पहुंची, जहां उन्होंने इस घटना को काफी दुखद बताया और इसकी जांच कराकर जल्द दोषियों पर कार्रवाई करने की भी बात कही। हादसे के बाद कंपनी के सभी कर्मचारी एवं अधिकारी मौके से फरार हो गए। वहीं प्रशासन की ओर से कंपनी पर शिकंजा कसने की भी तैयारी शुरू हो गई है। संपूर्ण क्रांति दिवस के अवसर पर सोमवार को गांधी मैदान स्थित गोलांबर में स्थापित संपूर्ण क्रांति के महानायक लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा स्थल पर राजकीय समारोह का आयोजन किया गया। इस अवसर पर राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर एवं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें नमन कर उनके बताए आदर्शों को याद किया। इस अवसर पर वहां मौजूद उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण मंत्री लेशी सिंह, परिवहन मंत्री शीला कुमारी, उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ, जेपी सेनानीगण सहित अनेक सामाजिक एवं राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। मुख्यमंत्री ने वहां उपस्थित जेपी सेनानियों से मुलाकात कर उनका हाल पूछा। वहीं इस अवसर पर सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के कलाकारों द्वारा बिहार गीत, भजन कीर्तन एवं आरती पूजन की गई। कार्यक्रम के बाद पत्रकारों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि आज ही के दिन पटना के गांधी मैदान से संपूर्ण क्रांति का आगाज हुआ था। सभी को लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी की भूमिका को याद करना चाहिए। इसके अलावा प्रदेश के विभिन्न जिलों में स्थापित जेपी की प्रतिमा पर लोगों ने पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि अर्पित की। इस दौरान सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री इसराइल मंसूरी, विधान पार्षद कुमुद वर्मा, पूर्व मंत्री श्याम रजक, पूर्व मंत्री विक्रम कुंवर, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ सहित कई जेपी सेनानी मौजूद थे। वहीं सुल्तानगंज अगुवानी के बीच निर्माणाधीन पुल के स्ट्रक्चर गिरने से संबंधित सवाल के जवाब में मुख्यमंत्री ने कहा कि इस निर्माणाधीन पुल का स्ट्रक्चर एक बार पहले भी गिरा था, उस समय भी उन्होंने पूछा था कि ऐसा क्यों हुआ। वर्ष 2012 में ही इस पुल के निर्माण करने का निर्णय किया गया था और वर्ष 2014 में इसकी शुरुआत हुई। कल ही जानकारी मिली है कि फिर से इसका स्ट्रक्चर गिरा है। तुरंत उन्होंने विभाग के सभी अधिकारियों को कहा कि जाकर देखिए और दोषियों पर सख्त कार्रवाई कीजिए। पुल का निर्माण कार्य मजबूत तरीके से हो, इसको लेकर भी मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया।
हाँ, bhagalpur में जो हुआ है अभी कुछ समय पहले एक बार और हुआ था, तो उसी समय हमने कहा ऐसा क्यों हुआ है, आज जबकि हम इसको बनाने के लिए हमने बहुत पहले तय किया था, हमने 12 में ही देखा, अब 14 से काम शुरू हुआ। अब जिसको भी दिया गया है एजेंसी, अब इतना देर क्यों हो रहा है? और एक गिर गया था तो उस समय भी हमने कहा था, एक साल पहले की बात है। अब फिर जब दो हो ये फिर गिरा है, कल ही हमको पता चला है, तो तुरंत हमने विभाग के सब लोगों को कहा कि जा करके देख लीजिए और तुरंत एक्शन लीजिए। ये कोई तरीका नहीं, अब तक तो हो जाना चाहिए था जी, बहुत हो गया है, देर हुआ है, तो काहे के लिए ऐसा कोई होता है, एजेंट कोई बना रहा है, इतना देर क्यों कर रहा है, उसको बड़ा तकलीफ हुआ है। इसलिए हमने कह दिया कि उसको तत्काल देखिए, और ठीक नहीं बना रहा है तभी ना गिर जा रहा है भाई। इसका मतलब उसको तो और मजबूती से बनना चाहिए था, बन करके और तैयार हो जाता, लोगों को कितनी खुशी थी।
इधर सुल्तानगंज अगुवानी के बीच बन रहे पुल के ऊपरी हिस्से के गिरने पर विपक्षी पार्टियों द्वारा सरकार पर लगाए जा रहे आरोप से संबंधित सवाल का जवाब देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि वे लोग कुछ भी बोलते रहते हैं, उनका काम सिर्फ बोलना है। जो उनके साथ पहले उप मुख्यमंत्री थे उनको पार्टी ने कोई जगह नहीं दी, तो कुछ ना कुछ तो बोलना ही है। जबकि आज के कार्यक्रम में उन लोगों को भी आना चाहिए था, वे लोग भी जेपी मूवमेंट से जुड़े हुए थे। विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर राज्य भर में वृक्षारोपण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक अन्य मार्ग स्थित मुख्यमंत्री आवास परिसर में आम के पौधे का रोपण किया और सभी लोगों से पर्यावरण को संरक्षित रखने के लिए पौधारोपण करने की अपील की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री के अतिरिक्त परामर्शी मनीष कुमार वर्मा, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव डॉक्टर ए सिद्धार्थ, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के प्रधान सचिव अरविंद कुमार चौधरी, मुख्यमंत्री के विशेष कार्य पदाधिकारी गोपाल सिंह सहित अन्य वरीय पदाधिकारी उपस्थित थे। वहीं bhagalpur में विश्व पर्यावरण दिवस को लेकर नगर निगम के द्वारा पौधारोपण कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें महापौर डॉक्टर वसुंधरा लाल, उप महापौर डॉक्टर सलाउद्दीन हसन के अलावे कई वार्ड के वार्ड पार्षद और निगम कर्मी मौजूद थे। नगर निगम परिसर में विश्व पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य पर सबों ने मिलकर पौधारोपण किया। वहीं bhagalpur की महापौर डॉक्टर वसुंधरा लाल ने कहा कि अपने शहर को स्वच्छ रखने और पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए पेड़ लगाने की आवश्यकता है। हम सभी अगर एक एक पेड़ भी लगाएं तो शायद पर्यावरण बचाने में एक कदम जरूर बढ़ेगा। उन्होंने कहा कि अपने जन्म दिवस, शादी की सालगिरह या किसी भी तरह का उत्सव हो तो उस अवसर पर एक पौधा जरूर लगाएं। साथ ही उन्होंने कहा कि प्लास्टिक को कम से कम उपयोग में लाएं, क्योंकि प्लास्टिक हमारे पर्यावरण को सबसे ज़्यादा दूषित करता है।
आज विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पे हम लोगों ने, मैं और डिप्टी मेयर साहब, सारे पार्षदगण, निगम के कर्मचारी सब लोग मिलके पौधारोपण किए। ये एक संदेश देने की कोशिश है कि आप सब लोग पर्यावरण की रक्षा करें, अपने अपने घरों में एक पेड़ जरूर अपने जन्मदिन के अवसर पर लगाएं, मैरिज डे पे लगाएं, और इससे हमारा पर्यावरण जो है बेहतर रहेगा। और मैं दूसरा एक ये अपील भी करना चाहूँगी अपनी जनता से कि ये पॉलीथीन सिंगल यूज प्लास्टिक जो है उसको पूरी तरह से बंद कर दें।
bhagalpur शाखा युवा राजद द्वारा आज जिला मुख्यालय bhagalpur में संपूर्ण क्रांति दिवस पर भारत सरकार से जातीय जनगणना की मांग, नई शिक्षा नीति एवं बढ़ती महंगाई के विरोध में एक दिवसीय महाधरना का आयोजन किया गया। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने मांग करते हुए कहा कि नई शिक्षा नीति में शिक्षक के हित की बात की जाए एवं उसे समान वेतन समान कार्य वाली पद्धति पर रखा जाए। साथ ही पुराना पेंशन योजना चालू किया जाए एवं राजस्व कर्मी का शिक्षकों को दर्जा दिया जाए। बेरोजगारी को लेकर प्रदर्शनकारियों का कहना हुआ कि पूरे भारतवर्ष में बेरोजगारी चरम सीमा पर है। रसोई गैस से लेकर पेट्रोल डीजल के दाम आसमान छू रहे हैं, उस पर विराम लगाया जाए। साथ ही जातीय जनगणना जल्द कराने की मांग को लेकर भी प्रदर्शनकारियों ने जमकर हल्ला बोल प्रदर्शन किया। उन्होंने कहा कि अगर ये सारी मांगें नहीं मानी जाती है तो केंद्र सरकार के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया जाएगा। इस दौरान bhagalpur शाखा के युवा राजद के दर्जनों कार्यकर्ता मौजूद थे।
हम लोग आज बढ़ती महंगाई और जातिगत जनगणना जो केंद्र सरकार के द्वारा जातिगत जनगणना लागू नहीं किया जा रहा है और बढ़ती महंगाई पर भी केंद्र सरकार के द्वारा रोकथाम नहीं हो रहा है। उस समय केंद्र में जब यूपीए की सरकार थी तो वही नरेंद्र मोदी चिल्ला चिल्ला के गुजरात में बोलते थे कि महंगाई डायन है। आज उनकी महंगाई भौजाई हो गई है। इसलिए जो है मोदी जी बराबर लगातार, चाहे डीजल का दाम हो, पेट्रोल का दाम हो, गैस सिलेंडर का दाम हो, दलहन का दाम हो या खाने पीने का अन्य वस्तुएं, लोग यदि 100 रुपया 500 रुपया लेकर भी बाज़ार जाता है तो हमको लगता है आधा झोला भी सामान लेकर घर नहीं पहुंच पाते हैं। इस तरह बेकाबू महंगाई के खिलाफ और भारतवर्ष में पशु पक्षी का जनगणना हो रहा है, गाय भैंस का जनगणना हो रहा है, लेकिन हम लोग का जो जातिगत जनगणना भारत में नहीं हो रहा है। क्या बात है भाई? सरकार ने, बिहार सरकार ने इस पे कदम उठाया, जातिगत जनगणना करवाने के लिए कदम उठाया, लेकिन कोर्ट के द्वारा रोक दिया गया। कोर्ट का कहना हुआ कि ये जनगणना कराने का अधिकार केंद्र सरकार का है, तो केंद्र सरकार जातिगत जनगणना लागू करे।
नाथनगर थाना अंतर्गत मिर्जापुर सत्संग नगर के समीप NH 80 के बगल में एक जमीन पर जेसीबी द्वारा काम चल रहा था। तभी एक गिरा हुआ सूखे खजूर के पेड़ को जेसीबी द्वारा हटाया जा रहा था, तो उसके अंदर से एक चितकापरा मोटा सा सांप भागते हुए नजर आया। इसके बाद वहां मौजूद लोग डर से सहम गए और सभी सांप को देख दूर भागने लगे।
देखते ही देखते वहां भीड़ इकट्ठा हो गई। वहां मौजूद लोगों में से एक व्यक्ति पंकज कुमार ने हिम्मत दिखाते हुए किसी तरह सांप को एक बोरे में बंद कर स्नैक सेवर बादल को इसकी जानकारी दी। तभी मौके से स्नैक सेवर पहुंचकर सांप को देखकर बताया कि यह अजगर नहीं सेंड बुआ है। इसे हिंदी में मसलूरी सांप कहते हैं और यह ज़्यादा खतरनाक नहीं होता है क्योंकि इसमें कोई जहर नहीं होता है, इसलिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तब जाकर लोगों के जान में जान आई।
एक पेड़ है बहुत सारा पुराना का, ये जो बोल रहा है खजूर का है। जब इसको
नहीं, खजूर के अंदर में था। का पेड़ के अंदर में था।
हाँ, पेड़ के अंदर में था, तो जब इसको खुदवाया गया तो ये सांप भाग रहा था और ये सांप हमको भी कॉल किया गया तो हम तुरंत यहाँ पे आए।
लोगों ने क्या समझ के पकड़ा इसको?
इन्होंने अजगर समझ के पकड़ा, इनको पता नहीं था, तो हम यहाँ पे आए तो इनको बताएं कि ये अजगर नहीं है, ये सैंड बुआ है और हिंदी में इसको मुसलरी सांप कहते हैं।
क्या खतरनाक है?
नहीं, ये नो वेनिमस है, इसमें कोई जहर नहीं होता है। इसी प्रजाति में एक रसल वाइपर होता है, बस उनका पहचानने में थोड़ा मिस्टेक हो जाता है। उसका मुंह बिल्कुल मेढक के तरह रहेगा जो रसल वाइपर कहलाता है। एक होता है अजगर, उसका मुंह एकदम बिल्कुल चिपटा सा रहेगा, उस पर गुलाबी जैसा बना रहेगा। ये है जो अभी आप देख रहे हैं पकड़े हुए, ये सैंड बुआ है, इसमें जहर नहीं होता है, नहीं अजगर में होता है। रसल वाइपर में बहुत खतरनाक जहर रहता है।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।